तो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 376, इसमें क्या दिया हुआ है। In the given figure A D equal to 3, D equal to 4, A B का वैल्यू 12 है, BF 2, FG 6 and BC का वैल्यू 10 दिया है, है ना। तो पहले डायग्राम बना लेते हैं, फिर देखते हैं करना क्या है। ये हो गया अपना ए बी सी, ऐसे करके एक दिया है ई एफ, फिर ऐसे करके दिया है D G, D G and A D का वैल्यू 3 है, डी ई का वैल्यू 4 है एंड पूरा पूरा ए बी का वैल्यू दिया है 12, तो 12 में से 7 तो चला गया, बचा कितना 5। बी एफ का वैल्यू कितना है 2, एफ जी का वैल्यू 6 है एंड पूरा पूरा बी सी दिया है 10, तो फिर बचा कितना जी सी के लिए 2, ठीक, 6 2 8 2 10 हो गया। अभी हमें क्या करना है कि ओहो एम बाई एन चाहिए ना, एन क्या है, एन है area of triangle A B C and M हो गया एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल, क्वाड्रिलेटरल हाँ एफ जी डी ई। तो कैसे करेंगे, क्वेश्चन बहुत ही अच्छा लग रहा है, तो इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे देखिए। एक फॉर्मूला होता है एरिया निकालने का, area of triangle A B C है, मान लीजिए इधर ए हो गया, इसके बी हो गया, ए सी हो गया, तो area of triangle A B C जो आएगा ना, ये होगा one by two A B sine C. अब ये साइन क्या है, sorry <laughs> A A B sine C ना, देखिए ए एन बी क्या है, ए एन बी हो गया ये साइड, सी इसके बीच वाला एंगल है, उसका साइन लेने से आएगा। अच्छा अब बोलोगे कि ए बी साइन सी क्यों, क्या हम half B C sine A नहीं लिख सकते थे? बिल्कुल लिख सकते, होगा। बी एंड सी के बीच का एंगल क्या है, ए, ऐसे ही half A C sine B भी लिख सकते हो। ये बहुत काम का चीज़ है। इसमें हम लोग क्या करेंगे, साइड को मल्टीप्लाई करेंगे एंड बीच के एंगल का साइन ले लेंगे, बाकी वन बाई टू तो आएगा ही। तो अगर हम सेम लॉजिक यहाँ पे यूज करें तो देखिए, अगर हम पूछे कि area of triangle B E F divided by area of triangle B G D क्या होगा, तो आपका आंसर आना चाहिए, एक तो हाफ आएगा भाई, बी ई एफ में B E and E F को मल्टीप्लाई करेंगे तो B E and B F multiply किया एंड इसके बीच का एंगल साइन बी हो जाएगा। एक और हाफ इंटू, अगर आप बी जी डी देखेंगे तो बी जी यहाँ तक एंड बी डी यहाँ तक, तो half into B G into B D and बीच का एंगल है साइन बी।
तो हाफ एंड साइन भी तो कैंसिल हो गया, बचा बी ई, बी ई का वैल्यू कितना है फाइव इंटू बी एफ कितना है two divided by B G कितना है एट एंड बी डी कितना है नाइन, तो टू फोर, ये आ गया है फाइव बाई थर्टी सिक्स। इसको आराम से रख लेते हैं। फिर अगर हम आपसे पूछें कि area of triangle B E F divided by area of triangle A B C कितना होगा, तो फिर से area of triangle B A C और बी ई एफ यही चाहिए, तो बी ई एफ वाला तो ठीक है, half into B E into B F and बीच में है एंगल बी तो उसका साइन, फिर आ गया हाफ इंटू इसमें आ जाएगा पूरा A B into B C and बीच में जो एंगल है उसका साइन। तो जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हाफ एंड साइन भी कैंसिल हो गई, फाइव इंटू टू ऊपर आएगा। अब ए बी का वैल्यू कितना दिया था पाँच चार नौ तीन बारह एंड बी सी का वैल्यू कितना था सिक्स टू एट टू टेन। तो एक क्या हो रहा है, टू से सिक्स टाइम्स में गया, ये आ गया है फाइव बाई सिक्सटी। अच्छा, आपको लग रहा होगा कि हमने फाइव बाई सिक्सटी को सिक्सटी के फॉर्म में ही क्यों रखा, मतलब इसको वन बाई ट्वेल्व में क्यों नहीं लिखा। तो वन बाई ट्वेल्व नहीं लिखने का रीज़न है कि बी ई एफ देखिए इधर भी है बी ई एफ तो यहाँ फाइव रखा है, यहाँ भी हमने बी ई एफ को फाइव रखा है। तो अभी हमें क्या पता चला कि अगर बी ई एफ इसका एरिया हमने ले लिया फाइव, तो ट्रायंगल ए बी सी का एरिया कितना हो जाएगा sixty and triangle B G D का एरिया हो जाएगा आपका कितना थर्टी सिक्स। हमें जो चाहिए वो क्या चाहिए, ये वाला एरिया चाहिए क्वाड्रिलेटरल। तो क्वाड्रिलेटरल का एरिया कैसे आएगा, बी जी डी के एरिया में से बी एफ ई का एरिया माइनस कर दीजिए। एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल क्या है, F G D E, F G D E equal to area of triangle B G D minus area of triangle B E F, और ए हो गया थर्टी सिक्स माइनस फाइव आ गया है थर्टी वन। सो जो हमें रेशियो चाहिए था ना, तो रेशियो क्या है, एफ जी डी ई का एरिया बाई ए बी सी का एरिया, ये रेशियो हो गया है इकतीस बाई साठ। हो गया आंसर। देखते हैं थर्टी वन बाई सिक्सटी कहाँ है, है ऑप्शन ए में, तो यही आपका सही आंसर होगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमने कौन सा लॉजिक यूज किया है, हाँ, कौन सा लॉजिक यूज किया है, एक तो है आपका इधर एरिया ऑफ ट्रायंगल का, जिसमें हमने half A B sine C करके लिखा, एंड दूसरा रेशियो का। रेशियो का प्रॉपर्टी तो ठीक ठाक है, ये वाला भी ध्यान में रखना है, ठीक। तो उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा एंड क्वेश्चन अच्छा है, बहुत ही अच्छा था ये। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ।